प्रिय विद्यार्थियों, आज हम वेदों में वर्णित मान्यताएँ, कर्तव्य और उसका वर्ण्य विषय क्या है उसके विषय में अध्ययन करेंगे। हमें वेद में वर्णित मार्ग पर चलना चाहिए, ऐसा संदेश वेद में कहा गया है। सुम श्रुतेन गमे मही माँ श्रुतेन भी राधिशी, यानी वेद से विरुद्ध मार्ग पर नहीं चलना चाहिए। यहाँ यह प्रश्न हो सकता है कि हम वेद में बताए गए मार्ग पर क्यों चले। इस प्रश्न का उत्तर स्वाभाविक है कि सृष्टि के आदि में मानव मात्र के कल्याण के लिए वेद ही प्रारंभिक ग्रंथ प्राप्त होते हैं। जैसा कि मनुस्मृति में कहा गया है, भूतम भव्यम भविष्यच्च सर्वम वेदात प्रसिद्ध्यति। भूत, वर्तमान और भविष्य संबंधी संपूर्ण ज्ञान का आधार वेद ही है। मनुस्मृति का ही यह वचन है, स सर्वोऽभिहितो वेदे सर्वज्ञानमयो ही सह। वेद में सब कर्तव्य कर्मों का प्रतिपादन किया गया है, क्योंकि वेद संपूर्ण ज्ञान का कोश है। भौतिक आवश्यकताओं के वर्णन के साथ आध्यात्मिक ज्ञान का कोश वेद है। इसी प्रकार का वर्णन निरुक्त में भी प्राप्त होता है। पुरुष विद्या अनित्यात्वात् कर्म संपत्तिर्मंत्रो वेदे निरुक्त। अल्पज्ञ होने से मनुष्य निर्मित विद्या तो अनित्य है, परंतु नित्य परमेश्वर का ज्ञान होने से वेद संपूर्ण कर्मों का बोधक है। यानी कहने का तात्पर्य है सभी के लिए, सभी व्यक्ति के लिए, सभी मानव मात्र के लिए जो कर्तव्य होने चाहिए उसके, उनका सारा ज्ञान, सारी बातें और सारे कर्तव्यों का जो विवेचन है वह वेद में द्योतित होता है। सायणाचार्य तैत्तिरीय संहिता भाष्य के उपोद्घात में स्पष्ट रूप से घोषणा करते हैं, प्रत्यक्षेणानुमित्या वा यस्तुपायो न बुध्यते एतं विदन् विदन्ति वेदेन तस्मात् वेदस्य वेदता। अर्थात प्रत्यक्ष से या अनुमान से जो अर्थ नहीं जाना जाता है वह वेदों से अवश्य जाना जाता है। यही वेदों का महत्व है और वेदत्व है। वेद का इन महत्व का हम वर्णन करें तो वेद में वर्णित बातों का आधार पूर्णतः वैज्ञानिक है। अर्थात सृष्टि, उत्पत्ति, पालन व विनाश का वर्णन पूर्णतः विज्ञान सम्मत है। वेद समस्त मानवों में भेदभाव न कर रखते हुए कल्याणकारी बातों का वर्णन करते हैं। मानव की समस्त आवश्यक वस्तुओं की पूर्ति, भौतिक, आध्यात्मिक, रोग, शोक, दुख को दूर करने के उपाय, जीवन के आवश्यक तत्व, अन्न, जल, ग्रह, विवाह, शिक्षा, धन कमाने के साधन, देश, समाज, परिवार, राजनीति, अर्थशास्त्र, धर्मशास्त्र आदि का ज्ञान वेद में निहित है।
संक्षेप में मनुष्य से संबद्ध समस्त समस्याओं का वेद में समाधान है। तीन अनादि तत्व ईश्वर, जीव और प्रकृति के स्वरूप का, उनकी महत्ता का सारा व्याख्यान वेद में है। इसी प्रकार से मानव निर्माण यानी मानव समाज में रहता है और उसका निर्माण का जो उपदेश है वेद में कहा गया है। वेद की ये विशेषता है कि वह ईसाई, मुसलमान, बौद्ध, जैन, सिख आदि बनने का उपदेश नहीं देता है। उसका संसार के समस्त मानवों के लिए समान उपदेश है। वो केवल मानव मात्र को ही इंगित करके अपने कर्तव्यों का बोध कराता है। मनुर्भव जनया दैव्यम जन्म, ऐसा ऋग्वेद में लिखा गया है। हे मनुष्य, तू मनुष्य बन तथा दिव्य मानवों के निर्माण में अपने जीवन को लगा। वर्तमान स्थिति में मनुष्य विचारों से रहित होकर अनेक विवादों में उलझ गया है। वर्ग संघर्ष, जाति संघर्ष, संप्रदाय संघर्ष आदि के कारण मानव दानव बनकर एक दूसरे के प्रति अविश्वासी, द्रोही, हिंसक, क्रूर आदि अमानवीय भावनाओं से ग्रस्त है। ऐसी स्थिति उत्पन्न ही न हो, इसके लिए वेद का यह संदेश कितना महान है। पुमान पुमांसम परिपातु विश्वतः। मनुष्य मनुष्य की सब प्रकार से सब ओर से रक्षा करे। पारस्परिक व्यवहार की शुद्धता के लिए वेद का सुंदर उपदेश है। सहृदय सामनस्यम विद्वेषम कृणोमि वह अन्यो अन्यम अभिहर्यत वत्सम जातमिवान्यः, ऐसा अथर्ववेद में लिखा गया है। सब सहृदय अर्थात अपने समान सुख की कामना करने वाले बने, सबके मन वैर विद्वेष से रहित हो। न मारने योग्य गाय जिस प्रकार उत्पन्न बछड़े पर वात्सल्य भाव रखकर उसको जीवन प्रदान करती है, उसी प्रकार पारस्परिक स्नेह भाव सभी मानवों में हो। वेद मानवों को परस्पर घृणा भाव से दूर रहने के उपदेश देता है। हे सज्जन पुरुषों, मनुष्यों, नीचे गिरे हुए लोगों को ऊपर उठाओ, पतित व्यक्तियों को बार बार उठाओ, अपराध और पाप करने वाले व्यक्तियों को भी ऊपर उठाओ। बार बार उठाने का प्रयास करते हुए उनकी दूषित आत्मा को पवित्र करने का संदेश वेद में किया गया है। उत विदेवा अवहितम देवा उन्न यथा पुनः उतागश्चक्रुषम देवा देवा जीव यथा पुनः। वेद की विचार एक देशीय नहीं अपितु सार्वभौम है, सार्वकालिक है और शाश्वत है। वेद की सार्वभौम उदात्त भावनाएं अन्य सांप्रदायिक ग्रंथों में ढूंढने से भी नहीं मिलेगी, ऐसा संदेश वेद में कहा गया है।